सही पकड़े हैं जी, ये इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट वाला ही सीरीज़ है। अब जिस महाशय को नहीं पता उन्हें बता दें कि हमने एक सीरीज़ स्टार्ट किया था जहाँ पे जितने भी इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट जो आप अपने इंजीनियरिंग, डिप्लोमा, आईटीआई या इंडस्ट्रीज़ वगैरह में देख रहे होते हैं, उसको बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से यहाँ पर हम कवर कर रहे होंगे। और ऑलरेडी हमने काफ़ी सारे वीडियोज़ बना भी रखी है, तो अगर आप नहीं जानते हैं, आपने एक्सेस नहीं किया है, तो आप जा कर के एक्सेस कर सकते हैं। पूरा प्रॉपर PLAYLIST है, मैं एंड स्क्रीन में जो है आपको प्रोवाइड कर दूँगा। आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट के बारे में। जी हाँ, MOSFET के बारे में। अभी जो MOSFET है वो ट्रांजिस्टर का ही एक पार्ट है, एक प्रकार है। ट्रांजिस्टर के बारे में इसके पहले वाले वीडियो मैंने आपको बताई थी, उसकी सारी कहानी आपको समझाई थी। तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि भाई दो प्रकार का जो है इन जनरल आपको ट्रांजिस्टर देखने मिल रहा होता है। तो उसमें से जो MOSFET है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रांजिस्टर हमारे पास होता है और सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला है। अगर ये MOSFET हमारे पास नहीं होता तो इतने आराम से जो आज मोबाइल फ़ोन आप यूज़ कर रहे हैं, ये वीडियोज़ देख रहे हैं या कंप्यूटर वगैरह यूज़ कर रहे होते, शायद वो चीज़ें जो है पॉसिबल नहीं हो पाता। अब इसकी इंपॉर्टेंस को समझाने के लिए आपको एक इंटरेस्टिंग फन फैक्ट आपके साथ शेयर करते हैं। पहले के टाइम पे लगभग 1949 के आसपास जो कंप्यूटर हम यूज़ किया करते थे, जिसे E N I A C computer कहा जाता था, तो उसे पाई की 2037 डिजिट को कैलकुलेट करने में 70 आवर्स लगता था। यकीन मानोगे आप, 70 आवर्स। और वही काम जो है आज के टाइम पे आपकी जो स्मार्टफोन है वो कुछ सेकंड में, कुछ सेकंड में भी नहीं, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में कर दिखाती है। तो ये जो सिस्टम का जो स्पीड इतना ज़्यादा बढ़ चुका है और साथ ही साथ इतना जो साइज़ कॉम्पैक्ट हो चुका है, इन सब के पीछे का जो रीज़न है वो है MOSFET. और भी कई सारी इंटरेस्टिंग बातें हैं, छोटे से वीडियो में एक प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ समझाने की कोशिश करेंगे। तो अगर आपको ये सारी बातें जानना है तो इस वीडियो को देखते रहिए, आपको कुछ नया तो क्या बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। MOSFET का पूरा नाम metal oxide semiconductor field effect transistor होता है। अब एक चीज़ आपको पता होना चाहिए कि किसी भी कंपोनेंट या किसी भी डिवाइस का अगर हम नाम रख रहे होते हैं तो वो एवं ही नहीं रखा जाता है, उसके पीछे कुछ ना कुछ लॉजिक होता है। तो यहाँ पे इन जनरल दो ही लॉजिक यूज़ में लिया जाता है। सबसे पहला, जिसने उसे इन्वेंट किया, जिसने उसका आविष्कार किया, उसके नाम पर नाम रख दो उसका। दूसरा तरीका ये होता है कि उसकी जो कंस्ट्रक्शन होती है या जिस तरीके से काम कर रहा होता है उससे रिलेटेड कुछ ना कुछ हम रखेंगे। और इसका जब आप कंस्ट्रक्शन देखेंगे या वर्किंग को समझेंगे तो आपको दिख रहा होगा कि हाँ भाई यहाँ पे मेटल ऑक्साइड भी हम यूज़ कर रहे हैं, और चूँकि ये ट्रांजिस्टर है तो सेमीकंडक्टर से तो इसको बनाया ही गया है। प्लस वर्किंग में आपको ये समझ में आएगा कि हाँ यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हो रहा है, एक फील्ड इफेक्ट हो रहा है, जिसकी वजह से जितने भी इलेक्ट्रॉन्स है वो एक्यूमुलेट होना स्टार्ट हो जाते हैं एक जगह पर, फिर चैनल का फॉर्मेशन होता है, जो कि मैं आपको इस वीडियो के अंत में जो है अच्छे से समझाऊंगा। MOSFET को थ्री टर्मिनल कंपोनेंट भी कहा जाता है क्योंकि अगर इसमें देखेंगे आप ज़्यादातर MOSFET में आपको तीन टर्मिनल जो है देखने मिलेगा।
एक जो लेफ्ट वाला टर्मिनल होता है उसे गेट टर्मिनल कहा जाता है, बीच वाला टर्मिनल को ड्रेन कहा जाता है और राइट वाला जो टर्मिनल होता है उसे सोर्स कहा जाता है। अब ये ज़रूरी नहीं है कि ट्रांजिस्टर जो है आपको इसी शेप में देखने मिले, कई सारे डिफरेंट डिफरेंट शेप में जो है डिफरेंट डिफरेंट चेहरे जो है आपको इसके देखने मिल सकते हैं और डिफरेंट डिफरेंट साइज़ में भी जो है ये हमारे पास अवेलेबल होता है। जैसे कि ये आप देख पा रहे हैं, ये भी हमारा MOSFET ही है, इसे एस एम डी टाइप MOSFET कहा जाता है। अब एक सवाल आपके दिमाग में आ रहा होगा, हमने कहा कि भाई MOSFET जो है थ्री टर्मिनल सेमीकंडक्टर डिवाइस है, पर यहाँ अगर आप देखेंगे तो यहाँ तो आपको आठ टर्मिनल देखने मिल रहा है, तो क्या इसे हम थ्री टर्मिनल सेमीकंडक्टर डिवाइस कह सकते हैं? डेफिनेटली आप इसको कह सकते हैं। तो आपके दिमाग में सवाल हो रहा है कि भैया कैसे, जब ये आठ है तो फिर थ्री टर्मिनल कैसे कह रहे हो? तो भैया इसके अंदर की जब कंस्ट्रक्शन आप देखोगे ना तो वहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि उसके आउटपुट में तीन ही टर्मिनल आ रहा होता है, बाद बाकी जो टर्मिनल आउटपुट में निकाला है हमने उसको शॉर्ट किया है, वो इंटरनली शॉर्ट होता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, यानी कि एक से ज़्यादा आपको ड्रेन देखने मिलेगा और एक से ज़्यादा आपको सोर्स देखने मिलेगा, और गेट टर्मिनल जो है ना वो एक ही होगा, क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसका सिग्निफिकेंस मैं आपको बताऊंगा। अब ये सारे जो MOSFET है अगर एकदम बेसिक लेवल में जाकर के देखा जाए तो ये दो ही काम कर रहे होते हैं, या तो इसे एज अ स्विच हम यूज़ कर रहे होते हैं या तो इसे एज ए एम्पलीफायर हम यूज़ कर रहे होते हैं। अब एज ए एम्पलीफायर की जो पूरी कहानी है वो मैंने ट्रांजिस्टर वाली वीडियो में अच्छे से आपको एक्सप्लेन की थी। स्विच का क्या कहानी है मैंने आपको पीडब्ल्यूएम वाले वीडियो में बताया था ना कि वहाँ पे हम एक पावर इलेक्ट्रॉनिक स्विच यूज़ कर रहे होते हैं जो बहुत ही स्पीड में बंद चालू बंद चालू बंद चालू बंद चालू हो रहा होता है, एक सेकंड में हज़ारों बार बंद चालू हो रहा होता है। तो वो जो स्विच की बात कर रहे थे वो है MOSFET आपका, क्योंकि नॉर्मल जो आपके घरों में स्विच होता है इलेक्ट्रिक बोर्ड में तो वो आपके पास लिमिटेशन होता है कि एक सेकंड में आप कितना ही बार आप उसको बंद चालू कर सकते हैं, दो बार मैक्सिमम तीन बार या चार बार बोल दो, आपके दिल रखने के लिए बता रहा हूँ। पर इस पीडब्ल्यूएम सिग्नल के लिए आपको एक सेकंड में कई हज़ारों बार जो है आपको बंद और चालू करना पड़ता है, तो वो काम जो है अपने नॉर्मल स्विच से और मैनुअली जो है अपने हाथों से नहीं कर सकते हैं। उसके लिए हमें एक ऐसी स्विच चाहिए जिसको आप इलेक्ट्रिकली जो है एक सेकंड में कई हज़ार बार बंद चालू कर सकें, तो ये MOSFET हमें करके देता है। अब देखिए ये जो गेट टर्मिनल का हमने बात किया था ना कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जी हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और यही टर्मिनल की मदद से आप इसको ऑन ऑफ ऑन ऑफ कर रहे होते हैं। जैसे कि अपने हाथों की मदद से हम मैनुअली स्विच को ऑन ऑफ कर रहे होते हैं, वैसे ही ये जो गेट टर्मिनल होता है जब उसमें हम एक मिनिमम वोल्टेज अप्लाई करते हैं, इसे थ्रेशोल्ड वोल्टेज कहा जाता है। मान लीजिए फाइव वोल्ट हो सकता है, टेन वोल्ट हो सकता है, टू वोल्ट हो सकता है, तो जब आप जैसे ही फाइव वोल्ट दिए तो वो ऑन हो जाएगा। बात बाकी ये जो सोर्स और ड्रेन है वो नॉर्मल आपके स्विच बोर्ड में जो आपका दो टर्मिनल होता है, आप लोड से कनेक्ट होता है आपका, तो वैसे ही आपका सोर्स और ड्रेन भी जो है आपका दो टर्मिनल आपके नॉर्मली आपका लोड से कनेक्टेड होता है। तो ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड नहीं है भैया, इसको आप रिलेट करके पढ़ें, जो ऑलरेडी कंसेप्ट आपको पता है जब उससे रिलेट करके आप पढ़ते हैं तो बहुत ही आसान तरीके से समझ में आ जाता है और बहुत दिन तक आपको याद भी रहता है। तो एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गया आपको कि जो सोर्स और ड्रेन टर्मिनल है ये एक इनपुट एक आउटपुट है, जैसे नॉर्मली इनपुट आउटपुट आता है और फिर आपने लोड कनेक्ट कर दिया उससे, और ये जो आपका गेट है उससे आप ऑन ऑफ ऑन ऑफ कर रहे हो। आपने ऑन कर दिया तो आपका जो सर्किट कंप्लीट हो जाएगा, करंट फ्लो होगा। और अगर आप ऑफ कर देते हैं यानी कि गेट टर्मिनल में कोई भी वोल्टेज आपने अप्लाई नहीं किया है तो इसका मतलब जो है आपका स्विच ऑफ होगा, तो आपका सर्किट जो है वो ओपन हो जाएगा और आपका जो है करंट फ्लो नहीं होगा। तो इस तरीके जो है ये स्विचिंग ऑपरेशन यहाँ पे काम कर रहा होता है हमारा। और अगर इसके प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के बारे में बात करें तो आपको याद होगा हमने एस एम पी एस वाले वीडियो में भी बताया था कि भाई वहाँ भी हमें एक स्विच की ज़रूरत पड़ रही होती है, तो वो जो स्विच है वो आपका MOSFET है। और वीएफडी वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि वीएफडी में भी जो है हम एक स्विच यूज़ कर रहे होते हैं, तो वहाँ भी जो हमारा pwm सिग्नल ही जनरेट हो रहा होता है बेसिकली, तो वहाँ भी जो है आपको MOSFET देखने मिल जाएगा। ऐसे बहुत सारे एप्लीकेशन है जैसे हीट बेस्ड फायर अलार्म में भी जो है आपको MOSFET देखने मिलेगा और वहाँ पे आप फील भी कर पा रहे होंगे उसका जो एप्लीकेशन मैंने समझाया किस तरीके से काम कर रहा होता है, क्योंकि वहाँ पर जो गेट टर्मिनल होता है ना उसके सीरीज़ में जो है हम थर्मिस्टर लगा देते हैं। अब थर्मिस्टर क्या है, एक प्रकार का रजिस्टर ही होता है। हमने रजिस्टर वाले वीडियो में आपको अच्छे से समझाया था कि बहुत सारे रजिस्टर भैया हमारे पास होता है। अब ये एक ऐसा रजिस्टर है जो अपने रेजिस्टेंस के वैल्यू को बदल रहा होता है जैसे ही हीट जो है आप चेंज कर रहे होते हैं, यानी कि ज़्यादा हीट देंगे तो इसकी जो रेजिस्टेंस की वैल्यू है कम हो जाती है। तो ये काम कुछ इस तरीके से कर रहा होता है कि ये आपके गेट टर्मिनल से कनेक्टेड है, तो अगर बहुत ज़्यादा हीट आपके उसके सराउंडिंग में क्रिएट हुआ तो उसकी रेजिस्टेंस की वैल्यू बहुत कम हो गई, तो ज़्यादा वोल्टेज जो आपके गेट टर्मिनल के पास पहुंचता है। ज़्यादा वोल्टेज यानी कि जैसे ही थ्रेशोल्ड वोल्टेज से ऊपर गया तो आपका जो है वो स्विच ऑन हो जाएगा। तो स्विच ऑन हो जाएगा तो हमने सर्किट में जो है लोड साइड में जो है एक अलार्म लगा रखा है, तो वैसे ही सर्किट कंप्लीट हुआ, हमारा अलार्म जो है बजना स्टार्ट हो गया। तो देख रहे हैं मतलब कितने इंटरेस्टिंग तरीके से, कितनी सुंदरता से हमने इसकी एप्लीकेशन को जो है बना लिया। अब इतनी ही नॉलेज से जो है ना आप खुद का हीट बेस्ड फायर अलार्म बना सकते हैं। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात ये बताना चाहूँगा कि अभी तक जितने भी एप्लीकेशन के बारे में हमने बात किया है, इन सब में जो MOSFET हम यूज़ कर रहे हैं वो डिस्क्रीट फॉर्म में है, यानी कि अगर आप मशीन खोलते हैं, डिवाइस खोलते हैं तो आपको दिख रहा होगा कि हाँ भाई ये हमारा MOSFET है, आप फिजिकली जो है आप MOSFET को देख पा रहे होंगे। पर इसके अलावा भी जो है MOSFET की एक बहुत ही अच्छी बात है कि ये स्केलेबल इन नेचर होता है, यानी कि आप एक ही वेफर में बहुत सारे MOSFET को फैब्रिकेट कर सकते हैं, एक ही चिप में बहुत सारे MOSFET को डाल करके बना सकते हैं, यानी कि आपको एक इंटीग्रेटेड चिप की तरह दिखेगा, एक आईसी की तरह दिखेगा जो पूरा जो है MOSFET से बना हुआ रहेगा। और ये आपके कंप्यूटर में जो प्रोसेसर की हम बात कर रहे होते हैं, आपके फ़ोन में जो प्रोसेसर की बात कर रहे होते हैं, हम ऐसा कह रहे होते हैं कि भैया आपके फ़ोन और कंप्यूटर में जो है मिलियन बिलियन में जो है ट्रांजिस्टर हम यूज़ कर रहे होते हैं, तो वो जो ट्रांजिस्टर होता है वो MOSFET का ही हम बात कर रहे होते हैं, वो हमारा bjt नहीं होता है बाइपोलर ट्रांजिस्टर, जिसके बारे में हमने इसके पहले वाले वीडियो में बात किया था, क्योंकि उसका जो है स्केलेबल नेचर नहीं है, उसको आप एक ही वेफर में बहुत सारे जो है डाल करके आप बना नहीं सकते हैं, उसके साथ लिमिटेशन है। बट ये MOSFET के साथ किया जा सकता है।
और ऐसा हम करते भी हैं, क्योंकि ये जितनी प्रोसेसर आपने सुना है I three processor, I five processor, I nine processor, ये सब ट्रांजिस्टर से ही बनाया गया है और कुछ नहीं है। जैसे अगर हम कहें कि भैया बिल्डिंग जो है ईंटा से मिलकर बनाया गया है, उसी प्रकार से जो है आपका जो प्रोसेसर है वो MOSFET या ट्रांजिस्टर से जो है बनाया गया है। क्योंकि एकदम लोएस्ट लेवल में जाके अगर आप इसको समझने की कोशिश करेंगे, गहराई से समझने की कोशिश करेंगे, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि भाई यही ट्रांजिस्टर MOSFET को हम यूज़ करके जो है आपस में कनेक्ट कर करके जो है हम लॉजिक गेट्स बना रहे होते हैं। और आपको पता है बहुत सारे लॉजिक गेट को ही कंबाइन करके हमारा प्रोसेसिंग यूनिट बनता है। अब ये जो प्रोसेसिंग यूनिट होता है वो कई हज़ार जो है आपके लॉजिकल, ऑपरेशनल, अर्थमेटिकल कैलकुलेशन वगैरह आराम से कर सकता है। अब बहुत सारे जो है प्रोसेसिंग यूनिट को कंबाइन कर देंगे तो उसी को ही जो है भैया प्रोसेसर कह रहे होते हैं। तो जितना ज़्यादा आपका जो है लॉजिक गेट्स वगैरह होगा उतना ज़्यादा उसमें प्रोसेसिंग पावर होगा, उतना बेहतर वो उतना जल्दी कैलकुलेशन वगैरह कर लेगा। और जितना ज़्यादा लॉजिक गेट चाहिए उतना ही ज़्यादा आपको ट्रांजिस्टर चाहिए। इसी वजह से जो है दिन पर दिन जो है हम ट्रांजिस्टर के साइज़ को, MOSFET के साइज़ को रिड्यूस करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि जितना छोटा आपका ट्रांजिस्टर होगा उतना ही ज़्यादा जो है एक चिप के अंदर आप ट्रांजिस्टर को फिट कर सकते हैं। और इसका जीता जागता एग्जाम्पल ये है कि अगर आप I three में आप देखेंगे कितना नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर हमने यूज़ किया है तो वो अराउंड 1.4 बिलियन जो है ट्रांजिस्टर हमने यूज़ किया है। ये डेटा आप गूगल करोगे आपको मिल जाएगा। और वही आप I three के बाद आई फाइव प्रोसेसर का देखेंगे तो वहाँ पे हम थ्री बिलियन ट्रांजिस्टर यूज़ कर रहे होते हैं। तो समझ में आ रहा है आपको, लगभग दो से तीन गुना ज़्यादा ट्रांजिस्टर यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं, यानी कि दो से तीन गुना ज़्यादा प्रोसेसिंग पावर आपको आई फाइव में देखने मिलेगा। रफली आप ऐसा कह सकते हैं, हालांकि और भी कई सारी चीज़ों के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है। तो उम्मीद है आपको ये MOSFET की जो पूरी कहानी है अच्छे से समझ में आई होगी। मैंने सोचा था इसकी कंस्ट्रक्शन और जो है वर्किंग के बारे में भी थोड़ा बहुत आइडिया आपको दूंगा, पर वीडियो जो है ऑलरेडी काफ़ी बड़ा हो चुका है, तो कभी और आपको बताएंगे या आप इसको यूट्यूब में सर्च कर सकते हैं। कई सारे लोगों ने जो है काफ़ी अच्छी वीडियो बना रखी है। पर ये जो प्रैक्टिकल वाला पार्ट था ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, जो उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आई होगी। और हमने ट्रांजिस्टर का एक बेसिक वीडियो बनाया था जहाँ पे bjt के बारे में ज़्यादा बात किया था, क्योंकि ट्रांजिस्टर में देखिए यही दो ट्रांजिस्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका bjt और MOSFET, जो हमने कवर कर दिया है। तो bjt के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो ऊपर वाले वीडियो को क्लिक करके आप देख सकते हैं, और पूरी जो PLAYLIST को एक्सेस करना चाहते हैं तो नीचे वाले PLAYLIST पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में, till then take care, bye bye.